हेलो गाइस, अब तक हमने Martial God में देखा कि Chu Feng डेंग डेंग की मदद से जूजी की घोस्ट वॉल स्पिरिट को एक ही झटके में मार डालता है और आखिरी में हमने देखा था कि Chu Feng सीनियर सी को ढूँढने के लिए ब्लड ऑफ सी की तरफ़ जाने लग जाता है, मगर रास्ते में ही उसको ई और जू जी मिल जाते हैं, जो Chu Feng से वो दोनों फ्रूट ऑफ Martial Art को हासिल करने की कोशिश करते हैं, मगर Chu Feng अपनी पावर की मदद से उन दोनों को उधर ही मार डालता है।
ग्रीन मार क्यों तरफ़ जू और आज के एपिसोड के शुरुआत में हमें दिखाया जाता है Chu Feng everlasting sea of blood में पहुँच जाता है। तभी Chu Feng उस सी को देख के कहने लग जाता है, ऐसे ही लोग इसे सी ऑफ ब्लड नहीं कहते। इधर तो सारा और खून जैसा ही सारा पानी है। तभी दिखाया जाता है Chu Feng के सामने एक ओल्ड मैन आ जाता है, जिसको देख के Chu Feng अचानक से कहने लगता है, आप कौन है?
तभी वो ओल्ड मैन Chu Feng को देख के हंसने लग जाता है और Chu Feng को कहने लगता है, यंग मैन तुम क्या पहली बार एवरलास्टिंग सी ऑफ ब्लड में आए हो? तभी Chu Feng कहने लगता है, सीनियर आप ठीक बोल रहे हैं, मैं इधर पहली बार आया हूँ, मगर मैं ये जानना चाहूँगा कि ये जगह इतना क्यों स्पेशल है। तभी Chu Feng के बात सुन के वो ओल्ड मैन फिर से हंसने लग जाता है और कहने लगता है, ये जगह बहुत ही एंशिएंट समय से एग्जिस्ट करता है।
कोई
लोग कहते हैं ये नेचुरली फॉर्म हुआ है, मगर कोई कहता है कि ये सारा कुछ एक ओडिटी की वजह से हुआ है। मगर इसमें से जो मुझे पसंद है उस बात को एंशिएंट समय में एक लेजेंड ने कहा था। तभी Chu Feng उस ओल्ड मैन को कहने लगता है, सीनियर कैसा लेजेंड के बारे में आप बोल रहे हैं, आप क्या उसके बारे में मुझे बता सकते हैं?
तभी वो ओल्ड सीनियर Chu Feng को बताने लग जाते हैं, वो एरा बहुत ही मिस्टीरियस और अनोखा था और उस समय बहुत ही स्टोरी लेजेंड के द्वारा बताई गई थी।
लोग कहते हैं कि उस समय भगवान आए थे तब भगवान ने सारे स्पीशीज को मार्शल कल्टीवेशन का टेक्निक दिया था जो इस धरती में थे, उस समय इंसानों के साथ साथ मॉन्स्टर, एनिमल, प्लांट और सारे स्पीशीज ने उस Martial Art कल्टीवेशन मेथड को हासिल किया था जिसको भगवान ने उन लोगों को दिया था।
जब इस धरती में जो और जिस
मगर उस समय इंसानों के पावरफुल इंटेलिजेंट होने की वजह से उन लोगों ने आसानी से इस Martial Art कल्टीवेशन टेक्निक को मास्टर कर लिया, जिसकी वजह से उन लोगों को बहुत सारा पावर मिला और इसकी वजह से वो सारे स्पीशीज से ऊपर चले गए।
जिस
और एक समय ऐसा आया कि इस जगह का इंसान किंग बन गए।
मगर उस समय इंसानों के साथ साथ एक और स्पीशीज थी जिसने मार्शल कल्टीवेशन मेथड को मास्टर कर लिया था।
ये उनका इंटेलिजेंस इंसानों से कम भी नहीं था और उनके किसी के पास अगर नोबेल ब्लड लाइन भी नहीं होता था भी उन लोगों का पावर और स्टेमिना इंसानों से बहुत ही ज़्यादा था और लोग उन लोगों को एंशिएंट ऑर्गेनिज्म बोलते हैं।
तब और तभी Chu Feng सीनियर को पूछने लग जाते हैं, उसके बाद क्या हुआ था सीनियर? तभी सीनियर बताने लग जाते हैं, एंशिएंट ऑर्गेनिज्म का पावर इतना बढ़ गया था कि वो इंसानों के साथ साथ बाकी दूसरे स्पीशीज को भी कैद करने लग गए।
तब तभी Chu Feng
सीनियर को कहने लगता है, सीनियर आप क्या बोल रहे हैं, आप क्या मेरे साथ मजाक कर रहे हैं? तभी सीनियर कहने लगते हैं, तुम थोड़ा धीरज रखो, मेरे पहले कम्प्लीटली सुन लो।
थी बात को और उस समय वो लोग इंसान और दूसरे स्पीशीज को सिर्फ स्लेव और अपना पेट के रूप में ही इस्तेमाल करते थे।
और उस समय उन लोगों का पावर इतना बढ़ गया था कि इंसानों के साथ साथ दूसरे स्पीशीज के लोग भी उनके अंदर ही काम करने मजबूर हो गए थे।
उन के लिए तभी इंसान अपने इंटेलिजेंस की वजह से एंशियंट किंग के सर्वेंट बन गए थे। तभी इंसानों को एंशियंट किंग का कल्टीवेशन मेथड मिला, जिसकी वजह से उन लोगों को मालूम पड़ा एक पावर के बारे में, जिसके बारे में एंशियंट ऑर्गेनिज्म भी नहीं जानते हैं। तभी धीरे धीरे इंसानों को मालूम पड़ा एक दुनिया खोलने का रास्ता, जिसकी वजह से वो लोग दूसरे दुनिया के स्पीशीज को उधर बुलाए। तभी Chu Feng कहने लगता है, सीनियर क्या आप स्पिरिट फॉर्मेशन टेक्निक के बारे में बोल रहे हैं? तभी वो सीनियर कहने लगता है, तुम ठीक बोल रहे हो। तभी इंसानों को स्पिरिट फॉर्मेशन टेक्निक के बारे में मालूम पड़ा था।
तभी Chu Feng सीनियर को कहने लगता है, अगर वो ऐसा हुआ था तब क्या एंशियंट ऑर्गेनिज्म ने फाइट बैक नहीं किया था? तभी सीनियर कहने लग जाता है, तुम सही बोल रहे हो। और उस समय जिस इंसान ने इस पावर को हासिल किया था उसके और एंशियंट किंग के बीच बहुत ही पावरफुल फाइट हुआ था उस समय।
और उस फाइट के एंड में एंशियंट किंग हारा गया था उस आदमी के द्वारा, उस आदमी को भी इस जीत के लिए बहुत ही वैल्यूएबल प्राइस भुगतना पड़ा था।
मगर और
और उस वॉर में उस आदमी ने अपने एक आँख को खो दिया था, जिसको वो कभी भी रिकवर नहीं कर पाया।
जब वो किंग मरा था तब उसका सारा खून सी के चारों ओर फैल गया था और बहुत ही समय बाद वो सारा खून एक साथ मिलके एक सी फॉर्म हुआ था, जिसको अब सारे लोग सी कहते हैं।
ब्लड ऑफ
और उस आदमी ने ही इंसान का किस्मत बनाया था, इसलिए न्यू जनरेशन के लोग उसको फेट ऑफ जेंटोर कहते हैं।
प्राइमो
तभी अचानक से वो सीनियर हंसने लग जाते हैं और कहने लगते हैं, ये सारा कुछ सिर्फ लेजेंड में ही कहा जाता है, तुम सिर्फ इसको मजाक के लिए सुनो, इसको सच समझने की कोई जरूरत नहीं है।
इस
और उधर से जाने लग जाते हैं, मगर जाते हुए Chu Feng को कहने लग जाते हैं, तुम्हारा कल्टीवेशन बहुत ही अच्छा है और ये जगह भी कल्टीवेशन के लिए अच्छा है और इस जगह को कल्टीवेशन के लिए होली लैंड भी कहा जाता है।
और
तभी Chu Feng उस ओल्ड मैन को जाते हुए देख के अपने मन में सोचने लगता है, ये ओल्ड मैन सिर्फ 8 लेवल ऑफ हेवनली रिल्म में है, मगर उन्होंने जो मेरे साथ ये बात की मुझे नहीं लगता है वो सारा फेक है।
और
मुझे ये भी लगता है ये ब्लाइंड ओल्ड मैन बहुत ही अजीब है। तभी दिखाया जाता है Chu Feng हवा में उड़ ब्लड ऑफ सी के अंदर जाने लग जाता है।
के
तभी दिखाया जाता है नीचे से दो कोई बंदा आने लग जाता है और Chu Feng को देख के कहने लगता है, इधर मॉन्स्टर है, तुम जल्दी से इधर भाग जाओ। तभी Chu Feng नीचे देखता है जिधर दो बंदे होते हैं।
Chu Feng
तभी Chu Feng उन दोनों बंदे को देख के कहने लगता है, क्या इमॉर्टल एग्जीक्यूशन फैमिली के है?
ये
तभी उधर खड़ी हुई एक लड़की उन दोनों बंदे के ऊपर लट्टुओं के कहने लगती है, इमॉर्टल एग्जीक्यूशन फैमिली के लोग बहुत ही पावरफुल है, हमारे जैसे हेवनली रिल्म के बंदे भी उनसे कंपेयर नहीं किए जा सकते, वो लोग तो बहुत ही कूल है। तभी दिखाया जाता है उधर खड़ा हुआ दूसरा बंदा कहने लग जाता है, जब इधर मॉन्स्टर चला गया है तो वो दोनों इधर आए हैं हमारे सामने शो ऑफ करने के लिए, ये लोग बहुत ही कमीने हैं। तभी इस बंदे के बात सुन के इमॉर्टल एग्जीक्यूशन फैमिली का वो लंबे बालों वाला बंदा गुस्से में उस बंदे के ऊपर अटैक कर देता है, मगर वो बंदा बच जाता है और उधर से भागने लग जाता है और कहने लगता है ये लोग क्या अपनी सच्चाई को नहीं सुन सकते हैं।
तभी दिखाया जाता है Chu Feng उधर से हटने लग जाता है और कहने लगता है ये सारे लोग तो बहुत डोमिनेटिंग है, क्या इमोर्टल एग्जीक्यूशन फैमिली के सारे लोग ऐसे ही होते हैं।
ही
तभी थोड़ा आगे जाने के बाद Chu Feng को सी ऑफ ब्लड में एक छोटी बच्ची दिखाई देती है जो पानी से खेल के मजे कर रही होती है, मगर दिखाया जाता है इमोर्टल एग्जीक्यूशन फैमिली के उस मेंबर ने जो अटैक किया होता है उस लड़की की तरफ आ रहा होता है। तभी Chu Feng अपने ड्रैगन के ऊपर बैठ के तेजी से उस लड़की को बचाने के लिए जाता है और अटैक को डिस्ट्रॉय करके उस लड़की को बचा लाता है।
उस
तभी उधर खड़े हुए सारे लोग Chu Feng को इस अटैक को डिस्ट्रॉय करता हुआ देख के हैरान हो जाते और कहने लगते उस लड़के ने तो एक मार्शल लॉर्ड लेवल के अटैक को आसानी से डिस्ट्रॉय कर दिया है।
उस
तभी दिखाया जाता है वो छोटी बच्ची Chu Feng को कहने लगती है बिग ब्रदर आप तो बहुत ही स्ट्रांग हैं। तभी दिखाया जाता है Chu Feng के सामने इमॉर्टल एग्जीक्यूशन फैमिली के वो दोनों बंदे आ जाते हैं। तभी वो लंबे बालों वाला बंदा Chu Feng को कहने लगता है ब्रदर हम दोनों के बीच तो कुछ भी मामला नहीं है, मगर आपने हमारे ऊपर अटैक क्यों किया है। तभी Chu Feng उसके बाद पे बहुत ही गुस्से में आ जाता है और कहने लगता है तुम लोग क्या बोल रहे हो, तुम भी क्या जानते हो, तुम लोगों ने ही थोड़ी देर पहले इनोसेंट लोगों को हार्म करने के लिए ये अटैक किया था और तुम अभी बोल रहे हो मैंने तुम्हारे ऊपर अटैक किया है, अगर मैं तुम्हारे इस अटैक को डिस्ट्रॉय नहीं करता तो वो लड़की उधर ही मर जाती।
तुम
तभी दिखाया जाता है Chu Feng के ये बात सुन के वो दूसरा वाला बंदा Chu Feng के ऊपर अटैक कर देता है, मगर Chu Feng अपनी अटैक से उस अटैक को उधर ही डिस्ट्रॉय कर देता है, जिसको देख के उधर खड़े हुए सारे लोग बहुत ही हैरान हो जाते हैं और कहने लगते हैं इस बच्चे के पास तो पावर है, एक मार्शल लॉर्ड लेवल के बंदे के साथ फाइट करने का बंदा किधर से आया है, मैं इसके बारे में क्यों नहीं जानता हूँ, अगर ये इतना पावरफुल है तो मुझे तो ये इसके बारे में जानना चाहिए था, ये कौन से सेक्ट से आया है।
सुन को इस ये तभी
तभी दिखाया जाता है इमॉर्टल एग्जीक्यूशन फैमिली का वो लंबे बालों वाला बंदा Chu Feng को कहने लगता है मैंने तुम्हें अच्छी तरीके से एक क्वेश्चन पूछा था, मगर तुमने उस क्वेश्चन को इग्नोर करके मेरे ऊपर ही अटैक कर दिया है। अगर मैं तुम्हें आसानी से इधर से जाने दूंगा तो मेरा ही नाम खराब होगा और तुम अपने आप को बहुत ही समझने लग जाओगे, इसलिए मैं आज तुम्हें एक सबक जरूर सिखाऊंगा। और इधर ही हमारा आज का एपिसोड एंड होता है। video अच्छा लगा तो लाइक शेयर और कमेंट कीजिए, साथ ही साथ हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you.